हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली फाइन होंगे। मैं होप करता हूँ आज जो nifty की वीकली एक्सपायरी है वो आपके सबके लिए logical as well as profitable गई होगी। तो एक और वीडियो लेकर हम आपके सामने प्रेजेंट हैं। इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, हमेशा की तरह Nifty, bank Nifty and financial Nifty के लेवल्स को डिस्कस करेंगे। हम ये डिस्कस करेंगे कि कल अगर फ्राइडे को हमें अपनी मार्केट में लॉजिकली एंड प्रॉफिटेबली ट्रेड करना है तो कैसे करें, कहाँ पर हमारा सपोर्ट होगा, कहाँ पे हमारा resistance होगा, कहाँ पे हम एंट्री करें, कहाँ पे हम एग्जिट करें। तो इन सारी बातों को हम इस वीडियो में डिटेल और सिंप्लीफाइड वे में डिस्कस करेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रोजाना की तरह जो हमारी प्रोसेस रहेगी दो पार्ट में डिवाइडेड रहेगी। फर्स्ट पार्ट में हम लोग ग्लोबल मार्केट का मूड डिस्कस करेंगे एंड सेकेंड पार्ट में हम लोग लेवल्स की तरफ जंप करेंगे। तो ग्लोबल मार्केट का मूड अगर देखें तो कल डाउ और नैस्डैक जो यूएस की मेन इंडेक्सेस है पॉजिटिव नोट पे बंद हुई थी। कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव नहीं, बट हाफ हाफ परसेंट के आसपास अप्रॉक्सीमेटली पॉजिटिव बंद हुई थी। यूरोपियन मार्केट जो अभी ओपन है, आपको मेजोरिटी मार्केट पॉजिटिव टेरिटरी में नजर आएंगे, कुछ एक आध नेगेटिव टेरिटरी में, बहुत ही हल्की नेगेटिव टेरिटरी में। तो ग्लोबल मार्केट का मूड या आप सेंटीमेंट कह लो वो स्टेबल सा नज़र आ रहा है पिछले एक दो हफ्ते से, जब से फेड की मीटिंग एंड यूएस में सीपीआई का डाटा आया तो स्टेबल हो गया मार्केट। हमारे मार्केट में क्या हुआ, एक्सपायरी थी, एक रेंज बाउंड एक्सपायरी हमने विटनेस करी। nifty जस्ट 9 पॉइंट नेगेटिव बंद हुई है और banknifty 127 128 पॉइंट पॉजिटिव बंद हुई है। तो रेंज बाउंड सेशन था आज की जो एक्सपायरी थी। अगर हम ओवरऑल ट्रेंड देखें तो ओवरऑल ट्रेंड nifty का स्ट्रॉन्ग ही है, 750 को बड़ी अच्छी तरह से सेव कर रही है और मैक्सिमम चांसेस है कि जो क्लोजिंग आनी चाहिए वीकली की वो 750 के ऊपर ही आनी चाहिए कल। अगर ऐसा होता है तो 20,000 एक रियलिस्टिक लेवल है जो हम आने वाले दिनों में देख सकते हैं। banknifty जब से वो आरबीआई वाली न्यूज़ आई थी थोड़ी सी वीक हुई है और कल banknifty की एक्सपायरी थी 43,500 भी गिव अप कर दिया था banknifty में, but the good thing is कि आज उसके ऊपर आ गई है। बट पिछले 5 दिनों से जब से न्यूज़ आई है 13 EMA को resistance ले रही है banknifty. अगर आप देखोगे इस दिन न्यूज़ आई थी और 5 दिन हो गए लगातार resistance लेते हुए, तो ये एक थोड़ा कंसर्न की बात है। जब तक इसको गेन नहीं करती फर्दर बाउंस बैक आना बहुत ही मुश्किल है। तो nifty आउट परफॉर्म कर रही है because अब अपने सपोर्ट है, banknifty सपोर्ट resistance के बीच में स्टक है। तो ओवरऑल नेचर अगर nifty बैंक का देखें तो हल्का फुल्का कमज़ोर है, वीक है, बट nifty 50 स्ट्रांग नज़र आ रही है। उसको IT sector और रिलायंस काफ़ी अच्छा सपोर्ट दे रहा है। तो ये था आज के लेवल्स की हम बात कर नहीं पाएंगे क्योंकि कोई वीडियो आई नहीं थी, तो अब कल के लेवल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो हम ये लेवल्स अब डिस्कस करेंगे स्पॉट के लेवल है, फ्यूचर्स के नहीं है। अगर इसमें एंट्री बनती है तो आप फ्यूचर्स में ट्रेड ले सकते हो या ऑप्शंस में ले सकते हो। सवाल आ सकता है ऑप्शन में कौन से स्ट्राइक ले, तो जस्ट आउट the money वाली ले सकते हैं जिसका डेल्टा नियर अबाउट 0.4 हो। अगर आप कोई बिगनर हो जिसे कुछ भी चीज़ों की ज़्यादा नॉलेज नहीं है और ये वीडियो पहली बार देख रहे हो और आपको नहीं पता 13 EMA delta ये सब टर्म्स क्या होती हैं, तो ऑलरेडी हम इन पर डिटेल एंड सिंप्लीफाइड वीडियो बना के चैनल पर अपलोड कर चुके हैं, आप उसे देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको उन दोनों वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, आप ज़रूर देखें। डाउट आने पे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सपोर्ट है 600 और 633 का जोन, 750 resistance है 900 और 20,000। ऑप्शन सेलर 20,100 के ऊपर वाली और पुट सेलर 19,400 के नीचे वाली सेल कर सकते हैं। ऑप्शन बायर है तो ये आपके लेवल्स रहे जिनका आप यूटिलाइजेशन कर सकते हो मार्केट में लॉजिकल ट्रेड करने के लिए। बेटर विजुअलाइजेशन के लिए मैं क्या करता हूँ, एक बार चार्ट में बता देता हूँ। तो 15 मिनट के चार्ट से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये 15 मिनट का चार्ट है। मार्केट आप आज गैप अप खुली थी, उसके बाद बस 800 पे ही घूमती रही। 800 पे सबसे ज़्यादा कॉल का पुट का OI था, तो उसने as a strong support act किया है आज के लिए। तो तीन टाइप की पॉसिबिलिटी रहेंगी, gap up, gap down and flat की। कोई बहुत बड़ा गैप अप तो नज़र नहीं आ रहा, बट हाँ फ्लैट से लेकर गैप अप मार्केट खुल सकती है। तो अगर हम उसी की बात करें तो गैप अप से स्टार्ट कर लेते हैं। तो गैप अप के केस में एक तो हमारा जोन आ रहा है 793 से 800 का एक जोन आ रहा है, 797 से 800 का जोन, और एक बहुत ऊपर आ रहा है 900 का लेवल। इतना ऊपर गैप अप होना तो बड़ा मुश्किल लग रहा है, तो इसी जोन को कंसीडर कर लेते हैं। बहुत छोटा सा जोन है, इसके ऊपर बराबर नीचे कहीं भी खुले बट इसके ऊपर क्लोज they they and sustain कर दे, then हम कॉल बाय कर सकते हैं जस्ट आउट the money वाली। 900 फर्स्ट एंड 20,000 सेकंड टारगेट होगा। और पॉजिटिव या हल्के फुल्की गैप अप होने के बाद क्लोजिंग इसके नीचे दे, एक कैंडल सस्टेन करे, then हम पुट बाय कर सकते हैं जस्ट आउट the money वाली। 750 फर्स्ट एंड 700 हमारा सेकंड टारगेट हो जाएगा। इस एनालिसिस में आप OI के डाटा को और एड ऑन कर सकते हो अपनी कन्विक्शन बढ़ाने के लिए। ये बात हुई स्ट्राइक की, स्टॉप लॉस टारगेट की। स्टॉप लॉस क्या होगा? स्टॉप लॉस कॉल के केस में, क्योंकि हम एक जोन के साथ डील कर रहे हैं 19 आपका देखो 797 से 19,800 का, तो कॉल के केस में हमारा जो स्टॉप लॉस हो जाएगा, एक सेकेंड, क्योंकि एक जोन है तो 19,797 के 50 पॉइंट्स नीचे हो जाएगा। और अगर हम बात करें स्टॉप लॉस पुट की, तो स्टॉप लॉस पुट के केस में हमारा हो जाएगा इसके 150 पॉइंट्स ऊपर। अल्टीमेटली ट्रेड हम ऑप्शंस की प्रीमियम में करते हैं, तो आप उसमें 20 पॉइंट्स नीचे लगा सकते हैं। तो ये था गैप अप का केस कि अगर कल nifty गैप अप हो तो कैसे डील करना है। अब हम चलते हैं अपने सेकंड केस की तरफ, जो है फ्लैट का। फ्लैट का मतलब है मार्केट क्लोज हुई है 802 पे, यहीं कहीं पे ओपन हो जाए। अगर ओपन होती है तो सेम काम आएगा, 800 से 797 का जोन। ओपन होने के बाद अगर इसे ब्रेक करती है, सस्टेन करती है, then आप पुट बाय करोगे जस्ट आउट the money वाली, 750 एंड 700 टारगेट होंगे। और ओपन होने के बाद इसके ऊपर ही सस्टेन करती है, इसको नीचे ब्रेक नहीं करती, बाइंग सिग्नल आता है तो हम कॉल बाय करेंगे जस्ट आउट the money वाली, 900 हमारा टारगेट होगा। तो ये था फ्लैट का केस। अब हम चलते हैं थर्ड और लास्ट के केस की तरफ, जो है गैप डाउन का।
गैप डाउन के केस में जो लेवल आ रहा है वो आ रहा है 19,800, वही अगेन सेम ही है 800 से 797 का, क्योंकि ज़्यादा कोई बड़ा गैप अप गैप डाउन तो एक्सपेक्टेड नहीं है। तो अगर इसके नीचे ऊपर बराबर कहीं भी ओपन हो बट क्लोजिंग ऊपर दे दे, एक कैंडल सस्टेन करे, तो आप जस्ट आउट the money वाली कॉल ले सकते हैं, 900 आपका टारगेट होगा। और अगर क्लोजिंग नीचे दे, एक कैंडल सस्टेन करे, तो आप जस्ट आउट the money वाली पुट बाय कर सकते हैं, 750 और 700 हमारे टारगेट होंगे। तो मार्केट में कोई ऐसा बड़ा gap up gap down flat अभी तक तो ओपन होने की चांसेस बहुत कम लग रहे हैं। वो अलग बात है ओवरनाइट कोई न्यूज़ आ जाए तो एक ही लेवल है जो प्ले आउट होते हुए दिख रहा है। बाकी इसमें एक चीज़ और हो सकती थी कि गैप डाउन में 750 का लेवल भी यूज़ हो सकता है, इतना गैप डाउन तो खुल सकता है। तो सेम है, इसके नीचे ऊपर बराबर कहीं भी ओपन हो, क्लोजिंग ऊपर दे, एक कैंडल सस्टेन करे तो कॉल बाय है, 797 से 800 का जोन आपका टारगेट होगा। क्लोजिंग नीचे दे, एक कैंडल सस्टेन करे तो पुट बाय है, 700 और 600 का एक जोन आ रहा है, वो आपका टारगेट होगा। तो ये था कि nifty अगर गैप अप हो, गैप डाउन हो, फ्लैट हो तो उसे कैसे ट्रेड करना है। अब चलते हैं banknifty की तरफ। सपोर्ट है 43.5 एंड 43,000, resistance है 43,663 से 43,750 का जोन और 44,000। ऑप्शन सेलर 44,500 और पुट सेलर 42,700 के नीचे रह सकते हैं। बायर से तो ये आपके लेवल रहे जिनका आप यूटिलाइजेशन कर सकते हो कल की मार्केट में लॉजिकल ट्रेड करने के लिए। मैं एक बार बता देता हूँ। तो ये है मार्केट। banknifty भी साइडवेज थी बट रिलेटिवली ज़्यादा पॉजिटिव थी, और the good thing is कि 500 के ऊपर क्लोजिंग देकर गई है। तो अगर गैप अप ओपन होती है तो 43,663 का एक लेवल आ रहा है, इसके नीचे ऊपर कहीं भी ओपन हो बट क्लोजिंग ऊपर दे दे, एक कैंडल सस्टेन करे तो हम कॉल बाय करेंगे, 750 और 900 हमारे टारगेट होंगे। क्लोजिंग नीचे दे, एक कैंडल सस्टेन करे तो हम पुट बाय करेंगे, अगर हम पुट बाय करते हैं तो 500 और 400 हमारे टारगेट होंगे। तो ये बात हुई टारगेट की, स्ट्राइक की। स्टॉप लॉस क्या होगा? स्टॉप लॉस आपका इसके 100 पॉइंट्स नीचे हो जाएगा, पुट के केस में इसके 100 पॉइंट्स ऊपर हो जाएगा। प्रीमियम के टर्म में हम क्या कर सकते हैं, 40 पॉइंट्स नीचे लगा सकते हैं। तो ये था गैप अप का केस। अब हम चलते हैं अपने सेकंड केस की तरफ जो है फ्लैट का। फ्लैट में nifty क्लोज हुई है 590 पे, यहीं कहीं पे ओपन हो जाती है, क्लोज तो 570 पे समथिंग हुई। अगर ओपन होती है तो 500 का लेवल नीचे आ रहा है, 663 ऊपर आ रहा है। आपको इंतज़ार करना पड़ेगा इन दोनों लेवल्स पे आए, जैसी ब्रेकआउट या रिवर्सल सिग्नल आए आप उस अकॉर्डिंगली ट्रेड कर सकते हो। थर्ड और लास्ट है हमारा गैप डाउन का। गैप डाउन में तो एक ही लेवल आ रहा है, इसे आज समहाउ गेन किया है, वो है 43,500। उसके नीचे ऊपर कहीं भी ओपन हो बट क्लोजिंग नीचे दे दे, एक कैंडल सस्टेन करे तो पुट बाय करनी है जस्ट आउट the money वाली। 400 एंड 250 का एक जोन आ रहा है, वो टारगेट होगा।
क्लोजिंग ऊपर दे, एक कैंडल सस्टेन करे तो कॉल बाय करनी है, again just out of the money वाली 663 एंड 750 आपके टारगेट होंगे। तो ये था कि कल अगर Nifty bank Nifty gap up खुले, गैप डाउन खुले तो कैसे डील करना है। अब हम चलते हैं फाइनेंशियल nifty की तरफ। सपोर्ट है 500 550 का एक जोन, resistance है 600 और 750। ऑप्शन बायर हो चाहे आप ऑप्शन सेलर हो, दोनों के लेवल्स ये रहे। तो ये था हमारी कल के मार्केट के रिगार्डिंग डिस्कशन। मैं होप करते हूँ डिस्कशन कुछ ज़रूर अच्छी लॉजिकल ट्रेड करने में आपकी हेल्प करेगा। इसी विश के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हो तो लाइक कर सकते हैं, और एक हमेशा की तरह इंपॉर्टेंट सजेशन रहेगा कि option trading कर रहे हैं वो भी अपनी हार्ड एंड मनी से, लॉजिक के साथ करें, लॉजिक के साथ मैक्सिमम चांसेस हो जाते हैं, और सीखते रहें और अपनी एनालिसिस ज़रूर करें कोई भी ट्रेड लेने से पहले। तो एंड करते हैं। Thank you very much.